गुड मॉर्निंग। मेरे पास कई दिन से क्वेरीज आ रही है कि सर हमें CU CET की प्रिपरेशन करनी है, हम कौन से बुक्स पढ़ना शुरू करें। मैं आपको बता रहा हूँ, अभी आपको अपने बोर्ड पे कंसंट्रेट करना है, बोर्ड के लिए पढ़ाई करना है। Along with that if you have time, आप आधा घंटा, पंद्रह मिनट, एक घंटा अगर आप डेली निकाल सकते हैं अभी, तो आप इन बुक्स को पढ़ेंगे। अदरवाइज आफ्टर योर एग्जाम भी आप इनको पढ़ना स्टार्ट कर सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं होगा कि नहीं अगर आपने पढ़ना लेट स्टार्ट किया तो बहुत हो जाएगा, because you do have time, तो उसमें आपको वरी नहीं होना है। जितनी भी बुक्स हैं उसको मैंने तीन भाग में डिवाइड किया है। पहला भाग नॉलेज इन्हांसमेंट, दूसरा भाग कंटेंट बेस और तीसरा भाग practice base. I am repeating, knowledge enhancement, content and practice. Now knowledge enhancement के लिए आपको कुछ मैगजीन्स लेनी है जो डेली बेसिस पे आप दस मिनट पंद्रह मिनट जब भी आप सोते समय आपने पंद्रह मिनट उसको पढ़ लिया, तो बस में स्कूल जा रहे हैं, अगर जा रहे हैं तो ऐसे कोरोना की वजह से जा नहीं रहोगे, अगर जाते हैं तो पढ़ सकते हैं, या जब भी आप खाली कुछ नहीं पढ़ने वाले तो थोड़ा सा आप उसको पेज बैठ के सौ पेज की मैगजीन है, महीने भर में आपको धीरे धीरे उसको कंप्लीट कर देनी है। ये न्यूज़पेपर का सब्सटीट्यूट है। कौन कौन सी मैगजीन है आप ले सकते हैं? बैंकिंग सर्विसेज क्रॉनिकल, आप ले सकते हैं कंपटीशन सक्सेस रिव्यू, आप ले सकते हैं कंपटीशन मास्टर, और आप ले सकते हैं प्रतियोगिता दर्पण। इसमें से जो प्रतियोगिता दर्पण है वो इंग्लिश और हिंदी दोनों में आती है, बाकी जो तीनों हैं वो इंग्लिश में आती हैं। माई रिकमेंडेशन, प्रतियोगिता दर्पण बहुत अच्छी मैगजीन है, बहुत पुराने समय से आ रही है, सब कुछ अवेलेबल है, बहुत प्रैक्टिस क्वेश्चंस है, बहुत अच्छा कंटेंट है, आप उसको कर सकते हैं। अदरवाइज आप banking services chronicle, competition success review जो आपको मिल जाए आपके एरिया में आप ले सकते हैं। नाउ अब मैं जाता हूँ content after the knowledge enhancement. Content के लिए आपको एग्जाम में आता क्या है? English, GK, reasoning, maths. GK आपकी मैगजीन से हो जाएगी। अब बचा क्या? इंग्लिश, रीजनिंग और मैथ्स। इंग्लिश के लिए बहुत अच्छी बुक है Wren and Martin. Wren and Martin की बहुत पुरानी बुक है, हर बुक सेलर के पास अवेलेबल होती है, आप उसको ले लीजिए और उससे आप प्रैक्टिस करना शुरू कर सकते हैं। अब बचता है रीजनिंग और मैथमेटिक्स। रीजनिंग एंड मैथमेटिक्स के आर एस ग्रेवाल की बुक्स आती हैं for banking purposes, for entrance exam purposes. बहुत आप जिस एग्जाम के लिए जाएंगे आप पब्लिशर से जाके बोलेंगे मुझे CU CET देना है या मुझे बी बी ए देना है या मुझे बी एच एम का एग्जाम देना है, वो आपको बुक निकाल के आर एस अग्रवाल की बुक दे देगा। कौन सी बुक? आपको रीजनिंग की और मैथमेटिक्स की। तो मैं, हमारा नॉलेज भी हो गया, हमारा कंटेंट भी हो गया। अब जब ये दोनों प्रिपेयर कर लेंगे तो अब उसके बाद होती है प्रैक्टिस। प्रैक्टिस में जिसमें आप बहुत सारे पेपर्स करते हैं, स्पीड बढ़ाते हैं, एक्यूरेसी पे वर्क करते हैं आफ्टर नोइंग द कंटेंट. उसके लिए भी कुछ बुक्स मार्केट में आती हैं। कौन कौन सी बुक्स अवेलेबल है तो मैं आपको केवल पब्लिकेशन का नाम बता रहा हूँ, बिकॉज बुक पर आप जाएंगे तो नाम कुछ भी हो सकता है depending upon exam, CU C T exam, D U B M S exam, may be S N U exam, ऐसे करके नाम कुछ भी हो सकता है, बट कंटेंट्स हर किताब की सेम होती है। वो कौन सी बुक लेनी, आप उपकार की बुक ले लीजिए, आप आर गुप्ता की बुक ले लीजिए, आप अरिहंत की बुक ले लीजिए, ये आपके बुक सेलर के पास अवेलेबल होगी, आप उससे जाइए। अगर आप बी एच एम कर लीजिए या जर्नलिज्म कर लीजिए, CU CET, सब में सेम चीज़ है, कंटेंट इज सेम, केवल कवर चेंज होता है। तो आपको जो मिल जाए उसको लेकर प्रैक्टिस कीजिए, that will be more than enough. This is my advice. Do some magazine, then some content and then some practice. कब से स्टार्ट करना है? मैगजीन्स वगैरह आप अभी से स्टार्ट कर सकते हैं। कंटेंट वगैरह के पास अगर आपके पास टाइम है तो थोड़ा थोड़ा एक दो चैप्टर कर लीजिए, otherwise after your board examination and practice तो डेफिनेटली आफ्टर बोर्ड एग्जाम ही शुरू करना है। Thank you.